नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता टीवी पर मेगा कवरेज हरियाणा विधानसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस। मंगलवार को बीजेपी का मंगल होता हुआ दिखाई दे रहा है। आज तक हरियाणा के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ कि लगातार तीसरी बार किसी पार्टी ने सरकार बनाई हो। उस मिथक के साथ चल रही है कि केंद्र में जिसकी सरकार, हरियाणा में उसी की सरकार, और ये कांग्रेस के लिए बड़ा झटका है क्योंकि बीजेपी के लिए आंकड़ा पचास सीटों का दिखाई दे रहा है। और इस बीच एक दिलचस्प खबर जो हमारे पास है उस पर हम बात भी करेंगे, वो ये कि क्या कांग्रेस से रणनीतिक चूक हो गई है। कांग्रेस ने अपने सभी सिटिंग विधायकों को टिकट दिया था, तो क्या विधायकों के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी नहीं थी? प्रदीप चौधरी कालका से पीछे चल रहे हैं, नीरज शर्मा फरीदाबाद एन I T से पीछे चल रहे हैं, बिशन लाल सैनी रादौर से पीछे चल रहे हैं, मेवा सिंह लाडवा से पीछे चल रहे हैं, शमशेर गोगी असंध से पीछे चल रहे हैं, धर्म सिंह छोकर समालखा से पीछे चल रहे हैं, बलबीर सिंह इसराना से पीछे चल रहे हैं, सुरेंद्र पंवार सोनीपत से पीछे चल रहे हैं, जगबीर मलिक गोहाना से पीछे चल रहे हैं, गीता भुक्कल भी पीछे चल रही हैं। क्या ये कांग्रेस की रणनीतिक चूक रही कि कांग्रेस ने इस पूरे मुद्दे पर कहीं ना कहीं टिकटों के वितरण में कोई गड़बड़ कर दी? पवन सिवर हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। पवन, कांग्रेस ने अभी अपने सभी सिटिंग विधायकों को टिकट दिया था। अगर नाराजगी एंटी इनकम्बेंसी सरकार के खिलाफ होती है तो विधायकों के खिलाफ भी होती है। क्या कांग्रेस से बड़ी रणनीतिक चूक हो गई जो उनके दस बारह चेहरे विधायक पीछे चल रहे हैं और ये पूरा फिगर बदल गया?
आ, बिल्कुल देखिए, अभी तक के जो रुझान में नतीजे स्पष्ट हैं उससे निश्चित तौर पर कांग्रेस को जो उम्मीद थी उस उम्मीद आ, को अब कांग्रेस को उस उम्मीद को पूरा नहीं होने से ही संतुष्ट होना पड़ेगा। और निश्चित तौर पर कांग्रेस की रणनीति जो थी उसमें नतीजे हैं ये स्पष्ट कर रही हैं। कांग्रेस ने एकमुश्त पहली ही जो सूची जारी की अपने उम्मीदवारों की, उसमें तमाम जो विधायक थे उन्हें टिकट दे दी और उसके बाद दूसरी सूची के लिए इंतजार कर जो वो इतना लंबा हुआ कि जो नामांकन भरने की प्रक्रिया थी उसके अंतिम दिन से पहली रात को जो है वो कांग्रेस ने अपनी दूसरी सूची जारी की और पहली सूची में तमाम वो चेहरे मैदान में उतारे पहले से विधायक थे। और
तो पवन सिवर जानकारी दे रहे थे और ये अब हम आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं कौन कौन जीत चुका है। विनोद भयाना वो जीत की ओर है, जो बड़े चेहरे हैं वो जीत रहे हैं। कंवर पाल वो जगाधरी से चुनाव हारते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये कुल मिलाकर एक स्थिति है। और अटेली में आपको बता दें कि वहां पर मुकाबले में इस वक्त फिर अभी भी बीएसपी ही आगे बनी हुई है। इसके अलावा हम आपको बता रहे हैं, ये देखिए आप तस्वीरें, ये आंकड़ा जो पचास का है, बीजेपी ने इतिहास रच दिया है। और ये इतिहास इस लिहाज से बड़ा महत्वपूर्ण है कि हरियाणा में तीसरी बार सरकार बनाने की परंपरा नहीं है। बीजेपी ने आखिरी मिनट में मुख्यमंत्री बदला था, वो दाव काम करता हुआ दिख गया है। कांग्रेस की तमाम कोशिशें जो हैं वो कामयाब नहीं हो पाई हैं और अगर हरियाणा में कांग्रेस लगातार तीसरी बार सरकार नहीं बना पाती है, नहीं बना पा रही है, जो आंकड़े हैं, तो जो कांग्रेस के दिग्गज नेता हैं वो उनका भविष्य, उनकी भविष्य की राजनीति क्या कुछ कहती है, ये देखना भी उतना ही दिलचस्प होगा। तो अभी हम आपको बड़ी खबर बता रहे हैं। बड़ी खबर यह है कि पृथला से नारायणगढ़ से कांग्रेस की शैली चौधरी ने चुनाव जीत लिया है। एक बार फिर से उन्होंने चुनाव जीता है। वहीं दूसरी ओर सुनीता दुग्गल लगातार पीछे है। हांसी से बीजेपी के विनोद भयाना, उन्होंने अपना चुनाव जीत लिया है, ये बड़ी खबर है। चिरंजीव राव पिछली बार बमुश्किल तेरह सौ वोट से चुनाव जीते थे, इस बार फिर वो पीछे चल रहे हैं। कवर कितना करेंगे देखना है। मनीष ग्रोवर रोहतक से वो पीछे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन क्योंकि अब जो समय हो चला है वो समय डेढ़ बजे का है, यानी कि आप ये लगा लीजिए कि अब बहुत ज्यादा आंकड़ों में तब्दीली होगी ऐसा दिखाई नहीं देता है। इसके अलावा आ, हम ये जानना चाहेंगे कि कुछ और हमारे पास इस टाइम अपडेट है। जी,
गोला से देवेंद्र हंस जीत गए हैं बाईस हजार छह सौ।
गोहला से देवेंद्र हंस ने चुनाव जीत लिया है। बाईस हजार छह सौ अट्ठानवे वोट से गोहला से देवेंद्र हंस अपना चुनाव जीत गए हैं। ये बड़ी खबर आ रही है। रावदान सिंह पीछे चल रहे हैं, गीता भुक्कल पीछे चल रही है, अशोक अरोड़ा ने चुनाव जीत लिया है, दुष्यंत चौटाला छठे नंबर पे चले गए हैं, दिग्विजय चौटाला तीसरे नंबर पर चले गए हैं, रणजीत चौटाला पीछे चल रहे हैं, सुनैना चौटाला पीछे चल रही हैं। कुल मिलाकर यह स्थिति है हरियाणा की। और हरियाणा में जो बेल्ट वाइज अगर आप देखें तो बीजेपी ने सबसे शानदार प्रदर्शन किया अहीरवाल बेल्ट में। अहीरवाल बेल्ट की ग्यारह में से नौ सीटें बीजेपी जीतती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा आपको बताएं तो बीजेपी ने शानदार प्रदर्शन किया जीटी रोड बेल्ट में। पिछली बार बीजेपी ने यहां बारह सीटें जीती थी, इस बार ये नंबर पंद्रह सोलह तक जा रहा है। यहां से बीजेपी को फायदा हुआ है। बीजेपी को फायदा हुआ है साउथ हरियाणा में। साउथ हरियाणा में बीजेपी ने फरीदाबाद और जो ब्रजभूमि क्षेत्र है वहां पर शानदार प्रदर्शन किया है। एक आधी सीट को छोड़कर लगभग लगभग हर जगह बीजेपी दिखाई दे रही है। बांगड़ बेल्ट में भी बीजेपी अच्छा प्रदर्शन करती हुई दिखाई दे रही है। सिरसा में बीजेपी के हाथ एक बार फिर से खाली है। सिरसा में बीजेपी को कुछ नहीं मिला है और नतीजा यह है कि अब बीजेपी जो है और बेल्ट की तुलना करते करते हम बता रहे हैं कि बीजेपी पचास के आंकड़े पर है और यहां से ट्रेंड दो चार सीटों का ऊपर नीचे हो सकता है, बहुत ज्यादा की गुंजाइश नहीं है। ज्यादातर जगह चौदह, पंद्रह, सत्रह, अठारह राउंड की गिनती है और उसके लिहाज से हमें देखें तो अब वो गिनती जो है वो खत्म होती हुई नजर आ रही है। ये ट्रेंड सेट है, ये ट्रेंड बदलने वाला नहीं है। इस ट्रेंड में कोई परिवर्तन हो जाए, हरियाणा में कहते हैं रोटी पलट जाए, रोटी पलटती हुई नहीं दिखाई दे रही है। अगले पांच साल हरियाणा में फिर बीजेपी की सरकार स्पष्ट रूप से बनती हुई दिखाई दे रही है।
पवन सिवाल हमारे साथ एक बार फिर से जुड़ गए हैं। पवन, अब अब ये ट्रेंड सेट है, इसमें कोई बदलाव होने नहीं जा रहा है। बीजेपी सरकार बनाने जा रही है, ये स्पष्ट हो गया है। और पिछली दोनों सरकारें दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस उससे बड़े बहुमत के साथ आ रही है।
आ, बिल्कुल, देखिए दो हज़ार चौदह में पहली बार भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ दो आ, जो है वो सैंतालीस सीटों के साथ जो है वो सत्ता में आ, आई थी। उसके बाद दो हज़ार उन्नीस में पूर्ण बहुमत नहीं मिला, गठबंधन के साथ सरकार जो है वो चलाई थी और चालीस सीट दो हज़ार उन्नीस में मिली थी। लेकिन अभी तक के जो रुझान है उन रुझान में बीजेपी पचास के आंकड़े के आसपास जो है वो इस वक्त रुझानों में स्पष्ट तौर पर आगे जो है वो बढ़त के साथ नजर आ रही है। और अगर इसमें कुछ मामूली बदलाव भी होते तो भी बीजेपी पूर्ण बहुमत के साथ जो है वो सत्ता में आती हुई फिलहाल करीब डेढ़ बजे तक के जो रुझान है उसमें दिख रही है। साथ ही साथ हरियाणा भाजपा के जो अध्यक्ष हैं मोहनलाल बड़ौली, वो दावा भी कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि हम पचास बावन सीट जो है वो जीतेंगे और ये अभी तक के जो रुझान है ये रुझान बीजेपी के पक्ष में जो अभी तक बने हुए हैं ये नतीजों में बदलेंगे, ये मोहनलाल बड़ौली दावा कर रहे हैं। जबकि दूसरी तरफ कांग्रेस का जो खेमा है वहां पर अब उदासी मायूसी जो है वो लगातार और ज्यादा बढ़ने लगी है, क्योंकि नतीजों में जो उनकी उम्मीद है वो तब्दील नहीं हो रही है। और इस वक्त मैं पंचकूला चंडीगढ़ में जो हरियाणा भाजपा का विधायक दल का जो कार्यालय है वहां पर मौजूद हूं और यहाँ की जो तस्वीर है, यहाँ की जो गहमा गहमी है, यहाँ का जो माहौल है वो भी आप तस्वीरों में देखिए, चूंकि इससे आपको एक आंकलन होगा, एक स्थिति जो है उसका आप आंकलन कर पाएंगे। पंचकुला जिले के जो बीजेपी के नेता हैं वो जो वो चंडीगढ़ में भाजपा विधायक दल के कार्यालय में जहां पर प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली मौजूद हैं वहां पहुंच गए हैं।
जी पवन, लौटेंगे आपके पास।
थोड़ी देर पहले यहां पर रुझानों के मुताबिक जी।
पवन बीजेपी प्रदेश मुख्यालय चंडीगढ़ से जानकारी हमको दे रहे थे और।